प्लूटो नाम सुनते ही रहस्य का एहसास होता है। दशकों तक इसने हमारे सौर मंडल के नाइनवें ग्रह आउटलेयर का प्रति कवेटेड खिताब अपने नाम किया। बच्चों ने इसे प्यार किया। क्राउन विटवो ने इसका अध्ययन किया। प्लूटो एक छोटी सी दुनिया थी, हमारे अपने चाँद से भी छोटी, जो नेपच्यून से परे बर्फीली गहराई में रहती थी। यह सबसे शक्तिशाली दूरबीनों में भी एक धुंधली सी झलक थी, लेकिन आकार में इसकी कमी थी। इसकी भरपाई हमारी कल्पनाओं पर इसकी पकड़ से होती थी। प्लूटो अज्ञात का प्रतीक था, ब्रह्मांड के हमारे अपने छोटे से कोने का अंतिम फ्रंटियर। हमें क्या पता था इसकी कहानी में एक नाटकीय मोड़ आने वाला था। प्लूटो की खोज की कहानी सूक्ष्म अवलोकन और थोड़े से भाग्य की कहानी है। बीसवीं शताब्दी की शुरुआत में क्राउनविद एक काल्पनिक ग्रह की खोज कर रहे थे। माना जाता था कि यह मिस्टरीमय ग्रह एक्स यूरेनस और नेपच्यून की ऑर्बिटों में गुरुत्वाकर्षण विसंगतियों के लिए जिम्मेदार था। एरिजोना के लॉवेल वेधशाला में एक युवा क्राउन शास्त्री क्लाइड टॉमबॉघ से मिले। व्यवस्थित रूप से रात के आकाश की तस्वीरें लेने की कठिन नाइनकरी सौंपी गई। टॉमबॉघ ने चलती वस्तु के किसी भी संकेत की तलाश में छवियों की तुलना करते हुए अनगिनत घंटे बिताए और फिर 18 फरवरी 1930 को उन्होंने इसे पाया। तारों की पृष्ठभूमि के खिलाफ अपनी स्थिति रेवोल्यूशनाइजते हुए प्रकाश का एक छोटा सा स्पेक। प्लूटो की खोज हो चुकी थी। इस खबर ने वैक्नोलॉजिक समुदाय में सदमे की लहरें भेज दी और दुनिया ने हमारे यूनिवर्सीय परिवार में शामिल होने का जश्न मनाया। कई दशकों तक प्लूटो नाइनवें ग्रह के रूप में सर्वोच्च शासन करता रहा, लेकिन ब्रह्मांड, जैसा कि हम जानते हैं, आश्चर्यों से भरा है। बीसवीं सदी के अंत और इक्कीसवीं सदी की शुरुआत में शक्तिशाली नए दूरबीनों ने क्राउंड विटवों को पहले से कहीं अधिक गहराई से ब्रह्मांड में झांकने की अनुमति दी। प्लूटो से परे सुदूर क्षेत्र में उन्होंने जो पाया, जिसे kuiper belt के रूप में जाना जाता है, वह सौर मंडल के बारे में हमारी समझ को बदल देगा। क्राउंड विटवो ने कई बर्फीले बॉडियों की खोज शुरू की। उनमें से कुछ आकार और द्रव्यमान में प्लूटो को टक्कर दे रहे थे। ऐसी ही एक वस्तु जिसे 2005 में डिस्कवर किया गया था और बाद में एरिस नाम दिया गया, ने चीजों को हिलाकर रख दिया। शुरू में माना जाता था कि एरिस प्लूटो से भी बड़ा है, जिससे क्राउन विटवों को एक कठिन सवाल का सामना करना पड़ा। अगर प्लूटो एक ग्रह था तो क्या एरिस भी एक नहीं होना चाहिए? kuiper belt में एरिस और अन्य प्लूटो के आकार की ऑब्जेक्टों की खोज ने एक बहस छेड़ दी जो ग्रह विज्ञान की नींव को हिला देगी। एरिस की खोज और प्लूटो की ग्रह स्थिति के लिए इसके निहितार्थों ने IAU को उन्माद में डाल दिया। IAU को यह परिभाषित करने का काम सौंपा गया था कि एक ग्रह का गठन क्या होता है। बहुत बहस के बाद IAU ने 2006 में तीन मानदंड स्थापित किए जो एक क्राउंडीय पिंड को ग्रह के रूप में वर्गीकृत करने के लिए मिलना चाहिए।
एक ग्रह की IAU की नई परिभाषा ने तीन प्रमुख मानदंड स्थापित किए। पहला, वस्तु सूर्य के चारों ओर कक्षा में होनी चाहिए। यह आसान था। प्लूटो अन्य आठ प्लैनेटों के साथ स्पष्ट रूप से इस आवश्यकता को पूरा करता था। दूसरा, वस्तु इतनी विशाल होनी चाहिए कि हाइड्रोस्टेटिक संतुलन में हो, जिसका अर्थ है कि इसमें खुद को लगभग गोल आकार में खींचने के लिए पर्याप्त गुरुत्वाकर्षण है। फिर से प्लूटो अपने राउंडाकार रूप के साथ इस परीक्षा में उत्तीर्ण हुआ। तीसरा, वस्तु ने अपने कक्षीय पड़ोस को अन्य ऑब्जेक्टों से साफ कर दिया होगा। यह आखिरी कसौटी प्लूटो की पतन साबित हुई। अन्य प्लैनेटों के विपरीत, जो अपने आप में गुरुत्वाकर्षण धमकाने वाले हैं, प्लूटो kuiper belt में अनगिनत अन्य बर्फीले बॉडियों के साथ अपनी कक्षा साझा करता है। इसने अपने पड़ोस को साफ नहीं किया है, जिसका अर्थ है कि यह तीसरे और अंतिम मानदंड को पूरा करने में विफल रहा। प्लूटो को एक बौने ग्रह के रूप में पुनर्वर्गीकृत करने के IAU के फैसले ने पूरी दुनिया में सदमे की लहरें भेज दीं। कई लोगों के लिए ऐसा लगा जैसे एक प्यारे यूनिवर्सीय साथी को पदावनत कर दिया गया हो, उसकी ग्रह स्थिति छीन ली गई हो। हमारे नाइनवें ग्रह के नुकसान पर शोक व्यक्त करते हुए प्लूटो के निधन की सुर्खियों में चिल्लाहट थी, लेकिन मीडिया उन्माद और सार्वजनिक आक्रोश के बीच IAU के फैसले ने सौर मंडल की हमारी समझ में एक महत्वपूर्ण क्षण को चिह्नित किया। यह एक वास्तविकता की जांच थी, एक अनुमान था कि ब्रह्मांड के बारे में हमारा ज्ञान लगातार विकसित हो रहा है। प्लूटो का पुनर्वर्गीकरण केवल एक वैज्ञानिक मामला नहीं था, यह एक सांस्कृतिक था। पाठ्य पुस्तकों को फिर से लिखना पड़ा, पाठों को संशोधित करना पड़ा और अनगिनत बच्चों और वयस्कों को इस तथ्य के साथ आना पड़ा कि हमारे सौर मंडल में अब आठ ग्रह हैं, नौ नहीं। इंटरनेट, जैसा कि अक्सर होता है, वास्तविक जिज्ञासा, मजाकिया मीम्स और प्लूटो के ग्रह के प्रति भावुक डिफेंस के मिश्रण से फूट पड़ा। दुनिया भर के टीचर्सों को प्लूटो के पतन के पीछे के सूक्ष्म कारणों को अंडरस्टैंडिंग आने की अनूठी चुनौती का सामना करना पड़ा। लेकिन बिगिनिंगी झटके और भ्रम के बीच प्लूटो के पुनर्वर्गीकरण ने वैज्ञानिक खोज की लगातार विकसित होने वाली प्रकृति के बारे में बातचीत में जनता को शामिल करने का एक मूल्यवान अवसर प्रदान किया। प्लूटो एक बौना ग्रह हो सकता है, लेकिन यह क्राउंड विटवों के लिए आकर्षण का विषय बना हुआ है। 2015 में नासा के न्यू होराइजन्स अंतरिक्ष यान ने एक ऐतिहासिक उड़ान पूरी की, जिसने प्लूटो की सतह की आश्चर्यजनक छवियों को कैप्चर किया और एक ऐसी दुनिया का खुलासा किया जो हमारी कल्पना से कहीं अधिक जटिल और गतिशील थी।
प्लूटो, हमने सीखा, नाइट्रोजन ग्लेशियरों, विशाल पहाड़ों और आश्चर्यजनक रूप से विविध परिदृश्य की दुनिया है। प्लूटो की कहानी एक अनुस्मारक है कि अन्वेषण और खोज वास्तव में कभी खत्म नहीं होती है। हमारे अपने सौरमंडल के बारे में अभी भी बहुत कुछ ऐसा है जो हम नहीं जानते हैं। विशाल ब्रह्मांड को तो छोड़ ही दें, और कौन जानता है, शायद कहीं बाहर अंतरिक्ष की गहराइयों में एक और प्लूटो हमारी खोज की सिंबोलशा कर रहा है।